नमस्कार। बुंदेली माटी के अमर सपूत डॉक्टर सर हरि सिंह गौर की जयंती पर विश्वविद्यालय परिवार की ओर से हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। 26 नवंबर 1870 को सागर में जन्मे डॉक्टर सर हरि सिंह गौर की जीवनी हम सबको प्रेरणादायी है। डॉक्टर गौर ने अभाव और कम साधनों के बावजूद विदेश से उच्च शिक्षा प्राप्त कर श्रेष्ठ वकालत से धन अर्जित किया। डॉक्टर गौर ने अपने जीवन भर की कमाई दान देकर 18 जुलाई सन 1946 को सागर विश्वविद्यालय की स्थापना की, जिसे आज हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर के रूप में जानते हैं। आजादी के पूर्व 1946 में मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम सागर विश्वविद्यालय की शुरुआत मकरौनिया सैनिक छावनी की बैरकों से हुई। तब यहाँ ग्रामीण परिवेश था। दो चार मोटर गाड़ी के साथ मात्र बैलगाड़ी, ऊंट गाड़ी, घोड़े, तांगे और साइकिल आवागमन के साधन थे। मकरौनिया के बाद पथरिया जाट गांव की वर्तमान पहाड़ियों पर विश्वविद्यालय के भवनों को स्थापित किया गया, जो आज अनेक नए भवनों के साथ विस्तारित किए जा रहे हैं। यह सागर के लिए अत्यंत गौरव की बात है कि अपनी उपलब्धियों के आधार पर डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर को 15 जनवरी 2009 से केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त हुआ, जिसके बाद निरंतर विश्वविद्यालय में विकास कार्य हो रहे हैं। सागर विश्वविद्यालय की स्थापना डॉक्टर गौर जैसे दिग्विजयी के अद्वितीय पुरुषार्थ का अप्रतिम उदाहरण है। डॉक्टर गौर बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। इन्होंने उच्च शिक्षा में अनेक उपाधियां और कीर्तिमान स्थापित किए हैं। डॉक्टर गौर स्वतंत्र भारत से पूर्व दिल्ली और सागर विश्वविद्यालय के संस्थापक कुलपति के साथ नागपुर विश्वविद्यालय के भी कुलपति रहे हैं। यही उनकी विलक्षण प्रतिभा का प्रमाण है कि वह कितने महान शिक्षाविद थे, कुशल प्रशासक और दूरदृष्टा थे। डॉक्टर गौर को श्रद्धांजलि देने के लिए प्रतिवर्ष उनका जन्मदिन 26 नवंबर गौर जयंती के रूप में मनाने की परंपरा है। सागर नगर इस बार गौर जयंती को गौरव दिवस के रूप में मना रहा है, जिससे विश्वविद्यालय परिवार गौरवान्वित है। जी हाँ, इस बार गौरव दिवस के रूप में। कैम्ब्रिज से शिक्षा प्राप्त कर डॉक्टर गौर सागर में भी विश्व स्तरीय विश्वविद्यालय बनाने का सपना देखते थे। वर्तमान परिदृश्य में विश्वविद्यालय के छात्र दुनिया भर में उच्च पदों पर कार्य करते हुए सागर विश्वविद्यालय का सम्मान बढ़ा रहे हैं। डॉक्टर गौर ने विधि विषयों पर कई पुस्तकें लिखी थीं, जिनमें law of transfer of property act तत्कालीन समय में नए वकीलों के बीच लोकप्रिय पुस्तक थी। भारतीय दंड संहिता की तुलनात्मक विवेचना, हिंदू लॉ आदि पुस्तकें उनकी उच्च स्तरीय विधि बौद्धिकता को दर्शाती हैं।
विधि के अलावा साहित्य में भी उनकी अच्छी रुचि थी। His only love, random rhymes उनकी प्रशंसनीय रचनाएँ हैं। उन्होंने अंतिम समय में अपनी आत्मकथा भी लिखी। उनकी स्पिरिट ऑफ बुद्धिज्म लोकप्रिय हुई। बुंदेली संस्कृति में डॉक्टर गौर का नाम परंपराओं की तरह रचा बसा है। बौद्धिक क्षमताओं से पूर्ण, समय के पाबंद, ईमानदार और अनुशासन प्रिय व्यक्तित्व के धनी डॉक्टर गौर ने अविभाजित भारत के विभिन्न नगरों जैसे रायपुर, नागपुर, कलकत्ता, लाहौर, रंगून आदि और इंग्लैंड की प्रीवी काउंसिल में वकालत की। केंद्रीय विश्वविद्यालय बनने के बाद हम डॉक्टर गौर के सपनों को साकार करने का निरंतर प्रयास कर रहे हैं। इस सत्र से विश्वविद्यालय में भारत सरकार की नीति अनुसार राष्ट्रीय शिक्षा पद्धति यानी एनईपी 2020 आरंभ की जा रही है, जिससे छात्र मुख्य विषयों के साथ ही अपनी पसंद का कोई भी विषय इलेक्टिव के रूप में पढ़कर अपनी बहुमुखी प्रतिभा को निखार सकेंगे। विश्वविद्यालय में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के शैक्षणिक और शोध कार्यों के लिए कार्य योजनाएँ बनाई जा रही हैं। विश्वविद्यालय में गुणवत्ता युक्त शिक्षा और शोध के साथ अकादमिक गतिविधियों पर भी जोर दिया जा रहा है। 2009 से केंद्रीय विश्वविद्यालय बनने के बाद विश्वविद्यालय परिसर में आधुनिक तकनीक वाले विश्व स्तरीय नए भवनों का निर्माण कार्य निरंतर हो रहा है, जिनमें संगीत, योग, ललित कला, अपराध शास्त्र, पुस्तकालय, पत्रकारिता, स्वदेशी ज्ञान, नैनो टेक्नोलॉजी आदि के भवन प्रमुख हैं। पीएचडी में प्रवेश के माध्यम से आने वाले छात्रों को यूजीसी के नियमानुसार फेलोशिप दी जा रही है, जिससे छात्र विश्व स्तरीय शोध कार्य के लिए प्रोत्साहित हो रहे हैं। विश्वविद्यालय में इंजीनियरिंग के पाठ्यक्रम भी आरंभ किए जा रहे हैं। आपको ये जानकर प्रसन्नता होगी कि विश्वविद्यालय के पास लगभग 1300 एकड़ से अधिक भूमि है। यहाँ की प्राकृतिक वन संपदा प्रदूषण रहित वातावरण से भरपूर है। हमारी प्राथमिकता छात्रों को गुणवत्ता युक्त शिक्षा देना है। अनेक संस्थानों से विश्वविद्यालय द्वारा समझौता पत्रक पर हस्ताक्षर किए गए हैं, जिनमें प्रमुख हैं डॉक्टर अंबेडकर प्रतिष्ठान, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय भारत सरकार से स्वीकृत डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्टता केंद्र। विश्वविद्यालय में विभिन्न पीठ एवं केंद्र आरंभ हो चुके हैं, जिसमें कामधेनु अध्ययन एवं शोध पीठ, श्री कृष्ण प्रणामी स्वाध्याय पीठ, डॉक्टर अंबेडकर चेयर प्रमुख हैं। डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्टता केंद्र द्वारा चयनित छात्रों को प्रतियोगिता परीक्षा हेतु निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जा रहा है।
इसी के साथ ही palaeo ethnology research centre Moscow, रूस, राजीव गांधी राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय पंजाब, स्वामी विवेकानंद विश्वविद्यालय सागर एवं research for resurgence foundation Nagpur से शोध परक समझौते हुए हैं। डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर की वेबसाइट पर विश्वविद्यालय के कार्यक्रम और समस्त जानकारी उपलब्ध हैं, जिन्हें दुनिया भर में देखा जा रहा है। भारत सरकार की आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत निरंतर गरिमामयी आयोजन किए जा रहे हैं। हर घर तिरंगा कार्यक्रम गरिमा के साथ संपन्न किया गया। विश्वविद्यालय ने शिक्षा संस्कृति उत्थान न्यास नई दिल्ली के साथ पर्यावरण जागरूकता केंद्र, चरित्र निर्माण एवं व्यक्तित्व विकास केंद्र एवं वैदिक गणित अध्ययन केंद्र पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। विश्वविद्यालय के गौरवाणी रेडियो स्टेशन को संचार मंत्रालय द्वारा 89.6 मेगा हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी प्राप्त हो गई है, जो क्रियान्वयन के लिए विचाराधीन है। डॉक्टर हरि सिंह गौर के शिक्षा दान के कारण ही विश्वविद्यालय के शिक्षक व छात्र कला, विज्ञान, राजनीति, शोध, संचार, व्यवसाय, खेल, प्रशासनिक आदि क्षेत्रों में देश विदेश में अपनी पहचान बना रहे हैं। पूरी दुनिया में शायद ही ऐसा कोई उदाहरण हो जहां एक व्यक्ति ने अपने जीवन भर की कमाई, वो भी आजादी से पहले उस समय में सन 1946 में दान देकर विश्वविद्यालय का निर्माण कराया हो। विश्वविद्यालय अपने संस्थापक डॉक्टर हरि सिंह गौर के सपनों के अनुरूप निरंतर अपनी अकादमिक गतिविधियों और सामाजिक सरोकारों के साथ प्रगति पथ पर अग्रसर है। डॉक्टर हरि सिंह गौर ने अपने अद्वितीय त्याग से मानवता के समक्ष एक ऐसा उदाहरण प्रस्तुत किया है जिसको शब्दों में व्यक्त नहीं किया जा सकता। 1946 में उन्होंने जो ज्ञान का दिया जलाया था, उसकी रोशनी निरंतर प्रखर होती चली जा रही है। यही हम सब की कामना है। डॉक्टर हरि सिंह गौर के प्रयास से ही सागर विश्वविद्यालय की स्थापना हो सकी। शासन, प्रशासन और सागरवासी इस वर्ष गौर जयंती को गौरव दिवस के रूप में मना रहे हैं। प्रसन्नता का विषय है कि इस कार्यक्रम में माननीय मुख्यमंत्री तथा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर डीपी सिंह भी सहभागिता करेंगे। विश्वविद्यालय के संस्थापक दानवीर, शिक्षाविद, विधिवेत्ता, कवि, चिंतक, विचारक, प्रखर व्यक्तित्व के धनी हम सब के गौर बब्बा डॉक्टर हरि सिंह गौर के प्रति हम सब विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। जय गौर।